ओम शांति। यह बाबा की सेवा के लिए नया चैनल चालू किया है। इस चैनल को सब्सक्राइब करें। ओम शांति।
ओम शांति। गुड मॉर्निंग। 10 फरवरी 2022। मीठे मीठे बाबा की मीठी मीठी मुरली का मीठा मीठा मनन हम सब फरिश्ते मिलकर बाप दादा के साथ करते हैं। बाप दादा संदली पर बैठे हैं और हम सब फरिश्ते बाप दादा के सामने बैठे हैं। बाबा दृष्टि दे रहे हैं और वरदानों से भरपूर कर रहे हैं। बाबा बोले, aaj ki murli से क्या शिक्षाएं ली और क्या-क्या अपने अंदर धारण किया। मीठे बाबा, आज आपने बहुत प्यारी प्यारी शिक्षाएं दी। बाबा, आज आपने मीठे बच्चे में ही बोला, बाप को जानी जाननहार भल कहते हैं, परंतु हर एक को अपना समाचार जरूर देना है। समाचार देंगे तो सावधानी मिलेगी। शिव बाबा सब कुछ जानने के बाद भी अपने आप को कितना निरंकारी बना देते हैं। लौकिक में भी ना, जब कोई बच्चा गलती करता है और वो अपने माँ बाप को सच सच बता देता है, माँ बाप को पता तो है ही ये कुछ गड़बड़ करके आया है, और वो पूछते भी हैं कि बच्चे कुछ किया तो बता दे। जो बच्चे उनको सच सच बता देते हैं तो फिर माँ बाप उनको सलूशन देते हैं कि बच्चे ऐसे नहीं करना, ऐसे करना चाहिए था। हर चीज़ का फिर वो जवाब दे देते हैं। और जो बच्चे माँ बाप को सच नहीं बताते तो फिर माँ बाप उन पे क्रोध भी करते हैं और कितनी डांट भी लगाते हैं, हैं कि तूने सच नहीं बताया, हमें तो सब कुछ पता था। तो ऐसे यहाँ भी बाबा हमें सावधानी देते हैं कि बाबा को सब कुछ तो पता है, लेकिन मुझ आत्मा से जो भी मेरे से सारे दिन में, जो बाबा हमें रोज कहते हैं बच्चे पोता मेल दो, तो जो सारा दिन का समाचार है, अगर मैं रात को बाबा को सच सच बताता हूँ तो बाबा मुझे रिस्पॉन्ड देते हैं और मुझे सावधानी देते हैं कि बच्चे ये जो काम किया है ये ठीक है और ये काम आपने गलत किया है, इसको ध्यान में रखो, दोबारा ये गलती नहीं होनी चाहिए। एक गलत काम एक ही बार हो, दोबारा वो काम गलत ना हो। तो इसलिए बाबा हमें बहुत सावधानी देते हैं।
तो इसलिए बाबा कहते हैं कि बच्चे, बाबा सब कुछ जानता है, परमपिता परमात्मा शिव बाबा सब कुछ जानता है, लेकिन फिर भी क्या कहता बाबा? बाबा क्योंकि सबके पास तो जाएगा नहीं, सबसे तो पूछेगा नहीं, सबको तो बताएगा नहीं। जो बच्चे समझदार हैं, जो बाबा के होशियार बच्चे हैं, जो बाबा का कहना मानने वाले हैं, और वो बाबा के पास आएंगे और बाबा को अपना समाचार देंगे, तो बाबा उनको सलूशन ज़रूर देगा, कोई ना कोई एडवाइस ज़रूर देंगे बाबा। अगर कहीं बच्चा गलती कर रहा है तो मैं आत्मा रोज़ रात को बाबा को अपना पोता मेल दूं तो मुझे बाबा ज़रूर रिस्पॉन्स देंगे और ज़रूर समझानी देंगे। क्या समझानी देंगे? अगर मेरे से कोई सारा दिन में कुछ गलती हुई है, कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ सूक्ष्म में भी हुई है, तो अगले दिन अगर हम रात को बाबा को बताएंगे ना, तो अगले दिन मुरली में उसका जवाब आएगा, 101% आएगा कि बच्चे तुमने ये नहीं करना, ऐसे करना है। तो हमें भी हल्कापन महसूस होता है कि बाबा ने मुझे मेरी बात का जवाब दे दिया है। फिर आज बाबा ने प्रश्न में पूछा, बाबा आपने प्रश्न में पूछा बेहद सृष्टि को स्वर्ग बनाना है, इसलिए सेंसिबल बच्चों का काम क्या है? अब जो पुरानी सृष्टि है इसको नया तो बनाना है, ये तो बाबा ने पक्का कर दिया और बनेगी भी ज़रूर, लेकिन इसमें कौन से बच्चे बाबा की मदद करेंगे और उन बच्चों का काम क्या है? आज बाबा ने पहले पूछा और फिर बताया कि जो स्वर्ग बनाना है और जो अच्छे बच्चे हैं, सेंसिबल बच्चे, वो क्या करेंगे स्वर्ग बनाने में। तो बाबा ने कहा कि जो सेंसिबल बच्चे होंगे ना, वह वो हर एक का यथार्थ समाचार बाप को देना है। कोई भी बात होगी स्वर्ग बनाने में, कहीं भी कोई अटकाव हो रहा है या कुछ भी हो रहा है, तो वो ज़रूर बाबा को समाचार देंगे। और क्योंकि बाबा को ठीक समाचार देंगे ना, तो बाबा शिक्षा ज़रूर देंगे कि तुम्हारे में ये ये जो कमियां है ना, इसको दूर करो, तभी स्वर्ग बनेगा। सूक्ष्म कमियां भी बताएंगे और कोई बड़ा भूत है तो भी बताएंगे कि बच्चे ये भूत को निकालो, तभी तो स्वर्ग बनेगा। क्योंकि स्वर्ग बनने से पहले मुझ आत्मा को संपूर्ण पवित्र बनना है। मनसा वाचा कर्मणा संबंध संपर्क सब में संपूर्ण पवित्र। तो बाबा ने कहा अगर कोई भूत होगा ना, हम बनाने जा रहे हैं स्वर्ग और भूत होगा और किसी को बताने जा रहे हैं कि भगवान आए हुए हैं, लेकिन भूत है तो डिससर्विस हो जाएगी।
अगर किसी की हमने सर्विस भी करनी है तो उससे पहले मैं आत्मा चेक करूं, मेरे अंदर तो कोई भूत नहीं है, काम क्रोध लोभ मोह अहंकार ईर्ष्या द्वेष कुछ है तो नहीं। नहीं तो अगर होगा तो फिर हम सर्विस करने जाएंगे तो डिससर्विस हो जाएंगी। वो कहेंगे इनको भगवान पढ़ाते हैं, पहले तुम तो सुधर जाओ फिर हमारे पास आना। तो इसलिए बहुत बहुत अपनी चलन को सुधारना है पहले। जब हम अपनी चलन को सुधार लेंगे तो अगर हमारी चलन सुधरी होगी ना, तो हमें देख के तो कई आत्माएं तो वैसे ही बदल जाएंगी कि यार ये कहाँ जाते हैं, कौन से स्कूल में पढ़ते हैं, क्या करते हैं सवेरे सवेरे जो ये सफ़ेद कपड़े पहन के और हाथ में डायरी लेके जाते हैं, थैला सा लेके जाते हैं। अगर हमारे में से अच्छे वाइब्रेशन निकलेंगे तो वो ज़रूर पूछेंगे और वो भी उनका भी मन होगा। बाबा ने कहा देह अभिमान की इच्छा का त्याग करो। अब जो भी कोई देह अभिमान की इच्छा है ना, उसका त्याग करना। मुझे देही अभिमानी बनना है। मैं आत्मा हूं, परम पिता परमात्मा भी ज्योति बिंदु आत्मा है। तो मैं जितना देही अभिमानी बनूंगी तो मेरी इच्छाएं सब खत्म होती जाएंगी। क्योंकि बाबा कौन है? बेहद सृष्टि को स्वर्ग बनाने आया है, तो मुझे भी बाबा की पूरी पूरी मदद करनी है। तो बेहद सृष्टि को स्वर्ग बनाना है, इसलिए बाबा ने कहा सबके प्रति बाप की क्या है, यही दृष्टि रहती कि सबको ज्ञान दो। अब भगवान क्या चाहता है कि सबको मेरा परिचय मिल जाए। और बाबा ने तो आज कहा कि गरीबों पर तो खास ध्यान रहता है बाबा का, क्योंकि बाबा कौन है? बाबा गरीब निवाज है, तो गरीबों पर बहुत ध्यान रहता है। तो मैं आत्मा अपने आप को चेक करूं कि अगर मैं बाबा के साथ मददगार हूं तो मुझे उससे पहले अपने अंदर कोई ऐसी सूक्ष्म कमी भी ना हो, कोई ऐसी डिससर्विस करने वाला भी कोई भूत ना हो मेरे अंदर। तो मैं बाबा के साथ मिलकर स्वर्ग बनाऊं तो मुझे बहुत बहुत अपना ध्यान रखना है, देही अभिमानी बनकर रहना है, मेरे अंदर कोई भी देह का भान ना हो। फिर बाबा आज आपने गीत चलाया, मुझको सहारा देने वाले तेरा शुक्रिया। मीठा शिव बाबा परमात्मा स्वयं भगवान मुझे अपने साथ मिलाकर स्वर्ग बना रहे हैं, तो मुझे सहारा दिया बाबा ने, तो मैं कितना शुक्रिया करूं बाबा का। बाबा आपका दिल से शुक्रिया, कोटो कोटो शुक्रिया, कोटो बार शुक्रिया। बाबा ने फिर कहा कि जो अच्छे निश्चय बुद्धि बच्चे होंगे ना, वो समझ जाते हैं कि जो ये परमपिता परमात्मा है ना, जिनकी हम बंदगी करते हैं, जिनको हम याद करते हैं, जिनकी महिमा करते हैं, जो, जो भी होकर जाते हैं उनकी महिमा गाते हैं। बाबा ने कहा, बाबा ने कहा तो मैं आत्मा कितना निश्चय बुद्धि बनाऊं कि मैं पूरा पूरा निश्चय है कि बाबा ने जो कहा बिल्कुल राइट कहा। स्वयं भगवान शिव बाबा ब्रह्मा तन में आकर मुझे ज्ञान अमृत पिलाते हैं। कितना मुझे निश्चय, जितना मुझे निश्चय होगा उतना मेरा पुरुषार्थ बढ़ता जाएगा और मैं ऊंच पद पाऊंगा। बाबा ने कहा तुम बच्चे तो सबकी महिमा को जानते हो। बाबा को क्या कहा जाता है? जानी जाननहार। परंतु बाबा ने कहा जानी जाननहार का अर्थ नहीं समझते हैं। कई बच्चे तो फिर ये समझ लेते हैं कि भगवान तो सब कुछ जानता, हम क्या लिखें। लेकिन बाबा क्या कहते हैं कि बच्चे रोज अपना पोता मेल दो, रोज अपना चार्ट दो, कुछ भी है, क्योंकि जितना हम बाबा को सच बताएंगे तो बाबा हमें समझा नहीं देंगे। और जितना अगर बाबा को सच बताएंगे ना, उसमें से आधा तो माफ भी हो जाता है, बाबा कहते हैं। और नहीं बताएंगे और बाबा को पहचान लिया और कुछ गड़बड़ करी तो फिर बाबा ने क्या कहा, सौ गुना दंड भी मिलेगा। बाबा आज बार बार यही कह रहे हैं कि बच्चे अपना समाचार जरूर देना है, थ्रू ब्रह्मा के देना है, क्योंकि ब्रह्मा कौन बना? बाबा ने आज ब्रह्मा को क्या बनाया? पोस्ट ऑफिस द्वारा पूछना है। कोई बात भी पूछनी है तो ब्रह्मा द्वारा ही पूछनी है और थ्रू ब्रह्मा के ही हमें समाचार देना है। बाबा ने कहा हम बाबा से छिपे नहीं रह सकते हैं, क्योंकि बाबा ने कहा इसको अंधश्रद्धा कहा जाता है। किसको? कि जो है ना भाई ये नहीं कहना कि आप तो सब कुछ जानते हो। बाबा ने कहा ऐसे नहीं कहना, हमें बाबा को पूरा पूरा समाचार देना है, क्योंकि अगर हम पूरा समाचार नहीं देते, भाई यही कह देते हैं कि भगवान तो सब कुछ जानता, बाबा जानता। बाबा ने कहा ये भी अंधश्रद्धा है। आज ही एक दीदी बता रही थी कि हम रजिस्टर बनाएंगे और उसमें पूरे बारह महीने का रिकॉर्ड रखेंगे और जो बच्चा फर्स्ट आएगा ना उसका जो है ना हम उसको प्राइज़ देंगे। तो आज बाबा ने कह दिया, दो दिन पहले दीदी ने बताया था और आज बाबा ने ये चीज़ मुरली में कह दी कि बारह मास के आने वाले का रजिस्टर और हर एक का ऑक्यूपेशन लिख कर भेजो। ब्रह्मा बाबा मधुबन में जब क्या कहते थे कि जो बच्चे सेंटर्स पर आते हैं ना उनका बारह महीने का रजिस्टर बनाओ, बारह महीने में वो कितने दिन आया, कितना उसका रिकॉर्ड रहा, कितना उसका पुरुषार्थ रहा, सब लिख कर भेजो। और बाबा ने कहा अगर बाबा जानते तो क्यों पूछते, फिर तो हर एक का वो देख ही लेते। लेकिन बाबा ने कहा नहीं, हर एक अपने सेंटर्स पे भी रजिस्टर होने चाहिए, अटेंडेंस लगनी चाहिए और उसमें हर अपने आप भी लिख सकता है कि भाई मेरा ये पुरुषार्थ चल रहा है। तो बाबा क्योंकि टीचर तो जानती है ना हर स्टूडेंट को, तो टीचर लिख के भेजेगी हर स्टूडेंट के बारे में कि ये बच्चा कैसा है, तो बाबा को फिर पता चलेगा कि कैसा बच्चा है, कितना पुरुषार्थी है, और फिर वो राय भी देंगे। बाबा आज आपने फिर एक बात कही कि हर एक को कारखाने का समाचार देना है। अब यहाँ बाबा मैं क्या समझूं कि हर एक को अपना अपना समाचार देना या कारखाना? आज बाबा सेंटर्स को कह रहे हैं कि हर एक को अपने सेंटर्स का समाचार देना या अपना अपना समाचार देना। जो सेंसिबल बच्चे हैं ना, वे लिखते भी हैं बाबा, फिर शिक्षा भी देते हैं उनको। आज बाबा बार बार कहते हैं कि बच्चे तुम अपना सब कुछ समाचार दो जिससे बाबा तुम्हें शिक्षा दें। कोई गलती हो रही है, कहीं भूत है तो उसको निकालने के लिए बाबा तुम्हें समझाएंगे। जी बाबा। अब बाबा तो बेहद सृष्टि को स्वर्ग बनाने के लिए आ गए हैं और हम बच्चों के साथ बना रहे हैं। बाबा कहते हैं गरीबों पर भी ना बड़ा खास ध्यान रहता है कि दान हमेशा गरीबों को किया जाता है। अब बाबा आज बता रहे हैं कि जो प्रजा तो बहुत होती है, लेकिन जो ब्रिटिश गवर्नमेंट थी ना, बड़ौदा, ग्वालियर आदि के बारे में जो राजाएं थे, राजा रानी थे, वजीर थे, प्रजा थी, बाबा ने कहा किसी के 20 लाख प्रजा थी, किसी की 30 लाख प्रजा थी, नंबरवार थी। बाबा ने कहा वहाँ पर भी कैसे बैठते थे कि जो महाराजाओं की लाइन अलग थी, राजाओं की लाइन अलग थी, राय बहादुर अलग थे, राय साहब अलग थे। जो बाबा में बताता है ना, जो जैसा पुरुषार्थ करेगा सतयुग में भी वैसा पद पाएगा। तो मैं आत्मा कितना पुरुषार्थ कर रही हूँ। फिर बाबा ने कहा ना, वो भी नंबरवार बिठाते थे वहां पे। ऊंचे तो ऊंचा तो कौन है? बाबा है, जो उनको तो सबको रिगार्ड रखना ना, ऊंचे तो ऊंचा बाप, उनका तो सबको रिगार्ड रखना। तो हम शिव बाबा को सबका रिगार्ड रखना। बाबा जो है, हम आत्माएं सब शिव बाबा का रिगार्ड रखती हैं। बाबा ने कहा जो बाकी तो जो कौन है, भगवान सिर्फ उनसे ताल्लुका रखने वाले हैं। ब्रह्मा विष्णु शंकर कौन है? सूक्ष्म वतनवासी। झाड़ का भी जो है ना, बाबा ने कहा पता होना चाहिए। अब झा बाप को ही इस झाड़ का नॉलेजफुल कहा जाता है। जो, जो झाड़ है उसकी नॉलेज किसको है? सारी शिव बाबा को है, और किसी को नॉलेज नहीं है। तो बाबा ही आकर हमें भी झाड़ की नॉलेज बताते हैं। फिर बाबा ने कहा जगतम्बा सरस्वती कौन है? ब्रह्मा की बेटी। और उनके भी कितने नाम रख दिए, कोई कहता अम्बा, कोई काली, कोई सरस्वती, बहुत नाम रखे हैं बाबा कहते हैं उनके भी। आज बाबा ने मुरली में ये भी बताया कि चारों धर्म के बारे में कि कौन सा धर्म है, सब धर्मों के बारे में बाबा ने बताया। और फिर से बाबा ने कहा जो लास्ट में जो है ना, ये एक धर्म रह जाएगा, आदि सनातन देवी देवता धर्म। पहले जो तीन धर्म बचे, तीन भाई बोला बाबा ने आज का, तो वो तीन भाई। अब फिर जब स्वर्ग आएगा आदि सनातन देवी देवता धर्म, तो उस टाइम तीन भाई नहीं होंगे। और जब ये तीन भाई होंगे तो उस टाइम क्या नहीं होगा, देवी देवता धर्म जो है ना बड़ा भाई नहीं होगा। और सबसे बड़ा भाई बाबा ने आज बताया देवी देवता धर्म। और वो जब तीन भाई हैं तो वो नहीं है, अगर बड़ा भाई है तो वो तीन भाई नहीं होंगे। फिर बाबा ने कहा जो तुम बच्चे ड्रामा को अच्छी रीति जानते हो, यह सब पढ़ाई की बातें। बाबा ने कहा जो सेंटर पर भी ना कोई चोरी भी नहीं हो सकती। बाबा ने सेंटर के लिए कहा कोई सोना भी नहीं लूट जा सकता, क्योंकि वहाँ कुछ है ही नहीं, वो तो पाठशाला है।
बाबा ने कहा पाठशाला में क्या होती हैं? किताबें होती हैं, नक्शे आदि होते हैं। तो बाबा ने कहा उनको क्या लूट के ले जाएंगे, डर की कोई बात नहीं है। बाबा ने कहा चोर क्या करेंगे, कोई वस्तु ही नहीं है वहाँ पे। तो बाकी तो जो गाया हुआ है ना, बाबा ने कहा किसी की दबी रही धूल में, किसी की राजा खाए, कोई चोर लूट ले जाए और कोई सफली उसकी हो जो ईश्वर अर्थ लगाए। तो बाबा ने कहा कितने करोड़पति, लखपति और मल्टी मिलियनियर हो, सबका धन खाक हो जाना है। बाबा ने कहा तुम्हारी है सच्ची कमाई जो तुम्हारी साथ जाएगी। और बाबा ने हमारी कमाई को क्या कहा आज? बाबा ने कहा सबसे मल्टी मिलियनर्स तुम हो, तुम यह कमाई साथ ले जाएंगे। बाबा ने कहा तुम जानते हो हम सब कुछ स्वर्ग में ट्रांसफर करते हैं। बाबा को कहते हैं बाबा हमको फिर स्वर्ग में देना, ब्याज सहित देना, कोड़ी बदले हीरे देना। तो बाबा सच में देता। या हम क्या देते हैं? पांच पुराने क्या खोटे सिक्के, और उसके बदले हमें क्या मिलता है? इक्कीस जन्मों की बादशाही मिलती है। तो कितना हम बाबा की याद में रहें। बाबा ने कहा फिर भी कई बच्चे बाबा को याद नहीं करते, निश्चय बुद्धि नहीं है, लेकिन जो बंधेलियां हैं कितना याद करती हैं। कहते हैं बाबा हमको तो आपके हो गए हैं, अब बाबा हम तो आपके हो गए हैं, बंधेलियां कहती हैं, और आपको जान लिया है। बाबा कहते हैं हम आपके ही हैं बाबा, मर जाऊंगी कब शादी नहीं करूंगी, बंधन के कारण नहीं आ सकती हूँ। बाबा को लिख रही हैं बंधेलियां कि बाबा बंधन है, मैं आ नहीं सकती, लेकिन बाबा फिक्र नहीं करना, मैं शादी नहीं करूंगी। थोड़ी चटक लगने से कैसे निकल पड़ती है। कई बंधेलियां जो होती हैं जिनको बाबा पर पूरा पूरा निश्चय हो तो कैसे निकलती है। और बाबा ने कहा कोई कोई के साथ तो दस बीस साल भी ना माथा मारो ना तो भी समझते नहीं है। जो बाबा इक्कीस जन्मों का प्राण दान देते हैं उसको ही नहीं समझते। बाबा ने कहा काल पर विजय पहनाते हैं, शिव बाबा काल पर विजय बनाते हैं, तो वहां कोई अकाले मृत्यु भी नहीं होती स्वर्ग में। तो मुझे बाबा की कितनी कितनी श्रीमत पर चलना चाहिए। बाबा ने कहा भल अपनी अपनी तकदीर है तो मुरली तो ज़रूर सुनो, मुरली तो कहाँ से भी मिल सकती है। एक दिन बहुत भाषाओं में मुरली निकलेगी, और अब कितनी भाषाओं में मुरली है। बाबा कितने सिक्सटी नाइन से पहले बाबा कह रहे हैं कि मुरली ज़रूर सुननी है, और ऐसा भी एक दिन आएगा जब हर भाषा में मुरली, और आज कितनी भाषाओं में मुरली है। तो बाबा ने कहा अगर स्वयं की उन्नति करनी है तो अपनी चलन और पढ़ाई पर सच्चा सच्चा समाचार बाबा को देना है। आज बाबा बार बार कह रहे हैं कि बच्चे अपना समाचार बाबा को ज़रूर देना है। तो जो जिन बच्चों ने चार्ट नहीं बना रखा तो आज से वो अपना चार्ट बनाना ज़रूर शुरू कर दें। गृहस्थ व्यवहार में भी रहना, संभाल भी करनी है, पर बाबा की पूरी पूरी श्रीमत पर चलना है।
बाबा ने कहा सब कुछ बाबा को ट्रांसफर कर देना। फिर आज बाबा ने वरदान दिया। बाबा ने कहा आकर्षण मुक्त भव, सर्व आकर्षण मुक्त भव। कैसे बनेंगे सर्व आकर्षण मुक्त? बाबा ने कहा बाप की छत्र छाया के नीचे सदा सेफ्टी का अनुभव करने वाले सर्व आकर्षण मुक्त भव। बाबा ने कहा जैसे स्थूल में भी ना बारिश है, धूप है, तो क्या करते हैं, छतरा लेते हैं ना, छाता, उस छत्र छाया के नीचे रहते हैं ना, जिससे सेफ्टी होती है। तो वो तो स्थूल की छत्र छाया, लेकिन हमें यहाँ क्या करना है कि मैं आत्मा सदा सेफ रहूं, तो मैं आत्मा सदा शिव बाबा की छत्र छाया के नीचे रहूं। अगर मैं बाबा की छत्र छाया के नीचे हूं कि मैं कौन, मैं आत्मा और मेरे ऊपर शिव बाबा, और मैं शिव बाबा की छत्र छाया के नीचे कोई भी कार्य कर रहे हैं, कहीं भी जा रहे हैं, बाबा मेरी छत्र छाया, मैं बाबा की छत्र छाया में चल रही हूँ, बाबा की छत्र छाया में रह रही हूँ, ब्रह्मा बाबा की गोद में बैठी हूँ, शिव बाबा की छत्र छाया में हूँ। जितना हम बाबा की छत्र छाया में रहेंगे उतना हम सेफ भी रहेंगे और हमें किसी बात का आकर्षण भी नहीं होगा, क्योंकि हम कहाँ हैं, हम बाबा के दिल में हैं, कहाँ सेफ हैं। हमने कहा चाहे कैसी भी परिस्थिति आ जाएगी ना, कितना भी कोई अड़चन आ जाए, कुछ भी आ जाए, अगर हम बाबा की छत्र छाया के अंदर हैं तो हमें सदा सेफ्टी का अनुभव होगा। जी बाबा, ये तो प्रैक्टिकल अनुभव करना, हम बाबा की छत्र छाया के नीचे हैं तो हम सदा सेफ हैं। फिर माया का प्रभाव का सेक मात्र भी नहीं आएगा, फिर कोई भी कैसी भी परिस्थिति हो उसका सेक भी नहीं आएगा। जैसे आग जलाओ ना, करें सेक आ रहा, थोड़े पीछे हो जाओ, तो बाबा ने कहा माया का सेक भी नहीं आएगा। कब? जब हम सदा बाबा की छत्र छाया के नीचे रहेंगे। तो मैं आत्मा सारा दिन 24 घंटे बाबा की छत्र छाया के नीचे हूँ, हर कर्म करते हुए भी कहाँ हूँ, बाबा के साथ हूँ, बाबा की छत्र छाया में रहकर कर्म कर रही हूँ। फिर बाबा ने आज स्लोगन में कहा ऐसे स्वराज्य अधिकारी बनो जो अधीनता समाप्त हो जाए। अब मैं आत्मा चेक करूं, मैं स्वराज्य अधिकारी हूं, हर कर्म इंद्री पे मेरा राज्य है, एक एक कर्म इंद्री के मैं राजा हूं, मैं आत्मा राजा हूं, मन मंत्री है, और एक एक कर्म इंद्री कौन है, मेरी दासी है, मैं दास नहीं हूं उनका। तो बाबा ने कहा अगर जब स्वयं राज्य अधिकारी बनेंगे ना तो अधीनता समाप्त हो जाएगी। तो आज सारा दिन क्या याद रखना है कि बाबा को समाचार जरूर देना है, हर बात का समाचार देना है, पूरे दिन का समाचार देना है। ओम शांति, और सारा दिन बाबा की छत्र छाया में रहना है।
अब हम सब फरिश्ते उड़ चले विश्व ग्लोब पर। बाप दादा की किरणें मुझ पर आ रही हैं और मुझसे सारे विश्व की आत्माओं पर जा रही हैं। सारे विश्व की आत्माएं सतो प्रधान होती जा रही हैं और मैं फरिश्ता बाबा के साथ वापस सूक्ष्म वतन में बाबा से दृष्टि लेते हुए वरदानों से भरपूर होकर वापस इस देह रूपी मंदिर में हूँ, बाबा की छत्र छाया में हूँ। ओम शांति, ओम शांति, ओम शांति।